आज हम डिस्कस करने वाले हैं फ़ूड एंड बेवरेज एक्सपेंसेस के बारे में। नमस्ते दोस्तों, मैं Suman sharma आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने channel Suman Education hub में। आज हम डिस्कस करने वाले हैं फ़ूड एंड बेवरेज एक्सपेंसेस के बारे में। इस एक्सपेंसेस को अगर आप चाहें तो स्टाफ वेलफेयर के अंडर में भी बुक कर सकते हैं, बट अगर आप चाहें तो separately food and beverage expenses नाम से लेजर को क्रिएट करके एंड इसके एक्सपेंसेस को इसके अंडर में बुक कर सकते हैं। तो कैसे आपको इसकी एंट्री करनी है ये मैं आपको आज के इस वीडियो में बताने वाली हूँ। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले एंड आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है मेरी आप सभी लोगों से। अगर आप फर्स्ट टाइम मेरे चैनल पे आए हैं एंड न्यू व्यूअर हैं तो मेक श्योर मेरे चैनल को लाइक कर लीजिए, शेयर कर लीजिए एंड सब्सक्राइब कर लीजिए। आप मेरे चैनल को सर्च कर सकते हैं। मेरे चैनल का नेम है Suman Education hub. आपको अकाउंट से रिलेटेड किसी भी टाइप की कोई भी कंफ्यूजन है, आप गूगल में, यूट्यूब में जाके अपने टॉपिक को सर्च कीजिए एंड एंड में आपको by Suman Education hub type कर देना है। एंड जैसे ही आप एंटर प्रेस करेंगे सबसे टॉप पे मेरी वीडियो आपको मिल जाएगी एंड आप मेरी वीडियो को वॉच कर सकते हैं एंड आपका प्रॉब्लम का जो भी सोल्यूशन है वो आपको मिल जाएगा। अगर फिर भी कोई ऐसी वीडियो आप सर्च कर रहे हैं जो वीडियो आपको मेरे सर्च करने पे नहीं मिल रही है तो कमेंट्स बॉक्स में आप कमेंट्स कर सकते हैं, डेफिनेटली उसका सॉल्यूशन एंड रिप्लाई मैं आपको दूंगी। तो ये जो वीडियो मैं आज बना रही हूँ ये कमेंट्स मैंने रिसीव किया था, सर को मैं thanks देना चाहती हूँ कमेंट्स करने के लिए। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं एंड देख लेते हैं कि Tally Prime में फ़ूड एंड बेवरेज एक्सपेंसेस की एंट्री आपको जर्नल वाउचर में कैसे पास करनी है।
Tally Prime को मैंने यहाँ पे ओपन कर लिया है। अब फूड एंड बेवरेज अकाउंटिंग को मेंटेन करने के लिए <clears throat> Tally Prime को मैंने यहाँ पे ओपन कर लिया है। सबसे पहले हम इसके बेसिक्स लेजर को क्रिएट करेंगे। फूड एंड बेवरेज अकाउंटिंग को मेंटेन करने के लिए, इसकी एंट्री करने के लिए सबसे पहले हमें लेजर की रिक्वायरमेंट होगी। तो गेटवे ऑफ Tally से आपको क्रिएट पे जाना है। उसके बाद हम जाएंगे लेजर पे एंड यहीं से हम फूड एंड बेवरेज का लेजर जो है वो क्रिएट करेंगे। तो यहाँ पे मैं फूड एंड बेवरेज का लेजर क्रिएट कर लेती हूँ। इस टाइप से आप लेजर को क्रिएट कर सकते हैं। एंड यहाँ देखिए अंडर आपको रखना है इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस, क्योंकि अल्टीमेटली ये हमारे कंपनी के लिए इनडायरेक्टली एक्सपेंसेस होते हैं। तो इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस मैंने लेजर क्रिएट कर लिया है। उसके बाद देखिए इस जीएसटी एप्लीकेबल तो नो, यहाँ पे जीएसटी एप्लीकेबल नहीं होगा। अगेन नॉट एप्लीकेबल करते हुए इस लेजर को आप सेव कर लीजिए। तो यहाँ पे हमने लेजर को सेव कर लिया है, लेजर को क्रिएट कर लिया है। अब सपोज कीजिए आपके बॉस अपने लिए लंच मंगाते हैं, कैश में वो परचेज करते हैं, या फिर आपके स्टाफ जो हैं, या फिर अगर सपोज कीजिए ऑडिटर आते हैं, सीए आते हैं, विजिटर आते हैं, कोई भी आता है, खाने पीने की चीज़ें वो मंगाते हैं। तो अगर आप इसको सेपरेटली एंट्री करना चाहते हैं, अलग से इसकी रिपोर्टिंग देखना चाहते हैं, तो इस टाइप से फूड एंड बेवरेज का लेजर क्रिएट करके इन सारे एंट्रीज को आप इसमें बुक कर सकते हैं। एंड आपको रिपोर्टिंग देखनी है तो आप पूरे ईयर की रिपोर्टिंग देख सकते हैं, मंथली देख सकते हैं, सिक्स मंथ का चाहते हैं तो रिपोर्टिंग आप अपने अकॉर्डिंग देख सकते हैं। तो एंट्री कैसे करनी है, हम चलते हैं गेटवे ऑफ Tally पे। यहाँ से हमें we press करना है एंड हमें एक्सपेंसेस बुक करना है, इसलिए हम जर्नल वाउचर को सेलेक्ट करेंगे। सबसे पहले आपको डेट चेंज कर लेना है कि किस डेट में आप इसकी बुकिंग करना चाहते हैं। तो सपोज कीजिए हम फर्स्ट जनवरी में कर रहे हैं। अब यहाँ पे डेबिट करना है Food & Beverage Expenses का जो अकाउंट है उसको। सपोज कीजिए आपके बॉस ने लंच मंगवाया तो फाइव हंड्रेड रुपीज़ का लंच मंगवाया, तो यहाँ पे डेबिट कर दीजिए फाइव हंड्रेड रुपीज़। एंड यहाँ पे आपको अब क्या करना है, क्रेडिट करना है, तो क्रेडिट हम करेंगे कैश। कैश से आपने पेमेंट किया है तो कैश आप कर लीजिए। नरेशन में आप यहाँ पे मेंशन कर दीजिए कि being cash paid to boss lunch, तो इस टाइप से यहाँ पे नरेशन आप मार्क कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने शॉर्टकट में बॉस लंच कर दिया है, सेव कर लेते हैं। इस टाइप से सपोज कीजिए आपने कोई पार्टी की, जैसे कि दिवाली की पार्टी की, होली की पार्टी की, न्यू ईयर की पार्टी की, कुछ भी खाने पीने की चीज़ें मंगवाई तो आप इसमें एंट्री उसकी कर सकते हैं। तो एक और एंट्री करके मैं आपको यहाँ पे शो कर देती हूँ। तो सपोज़ कीजिए एक और एंट्री हम करते हैं। सपोज़ कीजिए आपके कंपनी में ऑडिटिंग के लिए ऑडिटर आए हुए हैं, उनके लिए आपने लंच मंगवाया या फिर ब्रेकफास्ट मंगवाया, तो स्नैक्स मंगवाया, तो उसको भी आप यहाँ पे कर सकते हैं एंट्री। जर्नल वाउचर सेम आपको सेलेक्ट करना है। एफ टू प्रेस करके जिस भी डेट में आपने मंगवाया है, जो भी आपके पास कैश का वाउचर होगा, जहाँ से आपने मंगवाया होगा वहाँ से आपको वाउचर मिला होगा, उस पर डेट होगा, तो उस डेट में आप एंट्री कीजिए बुक। एंड यहाँ पे डेबिट आपको क्या करना है, Food & Beverage। सपोज कीजिए कि आपने ट्वेंटी फाइव हंड्रेड रुपीज़ का सबके लिए कुछ खाने के लिए लंच वगैरह सब कुछ मंगवाया है, तो जो भी अमाउंट है आप डेबिट कर दीजिए, कैश के थ्रू आप पेमेंट कर रहे हैं। यहाँ पे आप, अ, डिटेल में मेंशन कर दीजिए कि ऑडिटर्स के लिए है, उसके साथ अगर सीए हैं, विजिटर्स भी आए हैं तो विजिटर्स जो भी हैं, इस टाइप से आप मेंशन करके सारा नरेशन डिटेल में मार्क कर दीजिए, सो that जब भी आप इसकी एंट्री देखेंगे तो आपको एंट्री से पता चल जाएगा कि किन किन लोगों के लिए, कितने मेंबर्स के लिए आपने ये सारी चीज़ें, ये एक्सपेंसेस किए हैं। अब यहाँ पे मैंने दो एंट्री की, इस टाइप से आप सारी एंट्रीज कर सकते हैं। अगर आप इस एंट्री को इसमें नहीं करना चाहते तो स्टाफ वेलफेयर में भी कर सकते हैं, क्योंकि अगर सपोज कीजिए ये वीडियो मैं बना रही हूँ, इसके बाद काफ़ी सारे कमेंट्स भी आ सकते हैं कि मैम ये जो आपने एंट्री की है ये एंट्री तो हम स्टाफ वेलफेयर में भी कर सकते हैं। तो स्टाफ वेलफेयर में आप कर सकते हो, इट्स योर कम्प्लीटली चॉइस कि आप किस लेजर में इसकी बुकिंग करना चाहते हो। सपोज कीजिए आपके बॉस कहते हैं कि हमने पूरे साल में कितना हमारा खाने पीने पे खर्च हुआ है, तो इसका इस टाइप से आप सेपरेटली लेजर बना के एंड जितने भी खाने पीने की चीज़ें के एक्सपेंसेस हैं आप इसमें बुक कर सकते हो। एंड जब भी आपको अलग से रिपोर्टिंग चाहिए तो आपको रिपोर्टिंग मिल जाएगी, इसीलिए इस तरीके से आप एंट्री कर सकते हो। अदरवाइज आप चाहो तो स्टाफ वेलफेयर में भी कर सकते हो, वो भी एंट्री सही है।
ये भी एंट्री सही है, ये सिर्फ बाइफिकेशन के लिए है कि अगर आपको बाइफिकेशन करना है, पर्टिकुलरली खाने पीने का एक्सपेंसेस देखना है, तो इस टाइप से आप अलग से लेजर बना के एंट्री करके एंड उसकी रिपोर्टिंग ले सकते हो, देख सकते हो कि कितने एक्सपेंसेस इस लेजर से हुए हैं। अब मैं आपको बताती हूँ जो हमने एंट्री की है, अगर हम उसको देखना चाहते हैं बैलेंस शीट में, हम जाएंगे गो टू में एंड यहाँ से आपको बैलेंस शीट पे एंटर प्रेस करना है। हम जाएंगे प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में, इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस में आप जाएंगे एंड हमने यहाँ पे फूड एंड बेवरेज अकाउंट जो बनाया था, आप यहाँ देख सकते हैं थ्री थाउजेंड आपको यहाँ पे शो हो रहा है। एंटर प्रेस करेंगे तो आप मंथ वाइज भी यहाँ पे देख सकते हैं जनवरी, जनवरी मंथ में हमने थ्री थाउजेंड की बुकिंग की है। इस टाइप से मंथ वाइज आपको रिपोर्टिंग यहाँ पे मिलेगी, किस किस मंथ में आपने फूड एंड बेवरेज अकाउंट में कितना एक्सपेंस किया है। तो इस टाइप से फूड एंड बेवरेज अकाउंट का एक अलग से सेपरेटली लेजर आप क्रिएट करके एंड इसमें अपने एक्सपेंसेस को बुक कर सकते हैं, जैसे मैंने आपको इस वीडियो में बताया।
डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेकआउट करना ना भूलिएगा, वहाँ मैं मैक्सिमम वीडियोस के लिंक प्रोवाइड कर दूंगी अकाउंटिंग के। आप उन सारे वीडियो को वॉच करके Tally Prime सीख सकते हैं, अकाउंटिंग का वर्क सीख सकते हैं। आई होप ये जो वीडियो मैंने आप लोग के साथ शेयर की है, ये वीडियो आप सभी लोग के लिए हेल्पफुल होगी। अगर हेल्पफुल रही है तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड सब्सक्राइब कीजिए। Thank you and keep watching my videos. ये हेल्पफुल होगी। अगर हेल्पफुल रही है तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड सब्सक्राइब कीजिए। Thank you and keep watching my videos.